Cognitive psychology cognitive psychology मतलब ब्रेन का इसमें यूज़ होना है और ब्रेन का यूज़ का क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, वो होगी इसमें स्टडी। Cognitive Psychology इन्वेस्टिगेट करती है मेंटल प्रोसेस जो इन्वॉल्व होते हैं एक्विजिशन मतलब कोई चीज़ को लेना, स्टोर करना, मैनिपुलेट करना एंड ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। जो भी इंफॉर्मेशन हमने ली है, एक्वायर की है, स्टोर की है, मैनिपुलेट करना मतलब उसमें कुछ नहीं ऐड करना, चीज़ों को अलग ढंग से करना, प्रोसेस करना, ट्रांसफॉर्म करना, तो ये कॉग्निटिव प्रोसेस में आ रहा है। फ्रॉम द एनवायरनमेंट इंफॉर्मेशन हमने कहाँ से ली? बाहर से, from the environment along with its use and communication. मतलब कोई Cognitive Psychology में क्या है, जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है किस प्रोसेस के थ्रू वो प्रोसेस हो रही है, किस तरह से चेंज हो रही है और किस तरह से स्टोर हम उसे कर रहे हैं, ये इन सब की स्टडी Cognitive Psychology में होगी। द मेजर कॉग्निटिव प्रोसेस कौन से हैं? अटेंशन, परसेप्शन, ध्यान देना है या परसीव करना है, मेमोरी, किस तरह से हम उस चीज़ को रखेंगे, ये सारे Psychology के टॉपिक हैं। और कॉग्निटिव मतलब ब्रेन इसमें इन्वॉल्व है, तो ब्रेन किस चीज़ में इन्वॉल्व है? अटेंशन में, परसेप्शन में, मेमोरी में, रीजनिंग में, प्रॉब्लम सॉल्विंग में, डिसीजन मेकिंग में एंड लैंग्वेज। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से इन्वॉल्व हो रही हैं? ब्रेन से। मतलब ब्रेन का इंपॉर्टेंट रोल इन सब चीज़ों में है। तो कॉग्निटिव प्रोसेस क्या हुए? Attention, perception, memory, reasoning, problem solving, decision making, ये सारे कॉग्निटिव प्रोसेस हैं। तो रिसर्चर स्टडीज़ करता है हाउ इंफॉर्मेशन इज इनकोडेड। तो जो रिसर्चर है वो क्या करेगा, वो स्टडी करेगा कैसे इन्फॉर्मेशन को स्टोर, स्टोर किया गया, इनकोड किया गया, कैसे उसे फिर मेंटेन रखा गया और कैसे अगर वो इन्फॉर्मेशन रिट्रीव हुई, मतलब जब चीज़ें रिवाइज हुई, जब हमें उस चीज़ की ज़रूरत है, मान लो हम एग्ज़ाम दे रहे हैं तो जो हमने याद किया वो कैसे याद वापस आया, जो इन्फॉर्मेशन हमने मेमोरी में स्टोर की है वो जब हमें ज़रूरत है तो वो कैसे काम आई। तो ये रिसर्चर इस चीज़ पर स्टडी करता है कि ये काम होता कैसे है, इन्फॉर्मेशन कैसे स्टोर हुई है, फिर वो कैसे मेंटेन है, कैसे वो ख़त्म हो गई है, कैसे वो चीज़ें रिकॉल हो रही हैं। तो Cognitive Psychology is believed to have been founded by Ulric Neisser in 1967, जब उन्होंने बुक पब्लिश की थी Cognitive Psychology। मतलब ओरिजिन यहीं से मानी गई है 1967 में, क्योंकि उल्रिक नीसर ने एक बुक लिखी जिसका नाम ही Cognitive Psychology था। तो ओरिजिन इसकी यहीं से मानी जाती है। कॉग्निटिव मतलब ब्रेन का यूज़ करना, तो उससे रिसर्चर वो ये स्टडी करता है कि ब्रेन का यूज़ हम किस तरह से करते हैं, कैसे इन्फॉर्मेशन को हम प्रोसेस करते हैं, कैसे स्टोर करेंगे, कैसे मेंटेन करेंगे और कैसे रिकॉल करेंगे।